आमतौर पर जब सुकन्या समृद्धि खाते की शुरुआत हुई तो उस समय कुछ अभिभावकों के द्वारा बिटिया के नाम किन्हीं कारणवश कुछ ऐसे रखे गए, जिसमें अब वर्तमान समय में उन्हें संशोधन की आवश्यकता लगती है। उन्हें लगता है कि पुराने समय में जब खाता खोला गया तो बिटिया का नाम ये था, अब हम बिटिया का नाम ये कराना चाह रहे हैं। तो एक डाउट रहता है क्या संशोधन हो सकता है या नहीं, या कभी कभी उन्हें ऐसा जानकारी मिल जाती है जहाँ पे बताया जाता है कि सुकन्या समृद्धि खाते में नाम में संशोधन नहीं हो सकता। तो ऐसे सभी लोगों के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है, एक गुड न्यूज़ कह सकते हैं कि सुकन्या समृद्धि खाते में नाम में संशोधन हो जाता है। आपकी जो सुकन्या खाता बिटिया का चल रहा है, उसमें बिटिया का नाम सपोज कर लीजिए परी है और अब आप उसका नाम आध्या रखना चाह रहे हैं या कोई भी नाम है और बदल कर कोई दूसरा नाम रखना चाह रहे हैं, तो ये संशोधन बिल्कुल संभव है। आपको करना क्या होगा, आप अपने डाकघर की जो पासबुक है सुकन्या समृद्धि खाते की, वो लेकर डाकघर जाएंगे। एक नया एसबी खाता खोलने वाला फार्म, सुकन्या खाता खोलने वाला फार्म, जो आपने याद होगा जब सुकन्या का खाता डाकघर में खुलवाया होगा तो जो फार्म लगा था खाता खोलने वाला, वो फार्म आपको फिर से भरना होगा। इस बार नए नाम से भरना होगा, जिस जो नाम आपको बिटिया का कराना है उस नाम से खाता खोलने वाला फार्म भरना होगा। आपको पता है जब सुकन्या समृद्धि का खाता खुलाया जाएगा तो माता या पिता जिसके द्वारा पुराना खाता खुला था, संरक्षक वही बनेगा इस खाते में भी। मान लीजिए पुराना खाता आपका पिता के द्वारा खुला हुआ था तो पिता के द्वारा ही ये फार्म भरा जाएगा। इसमें पिता का आधार कार्ड लगेगा, पिता का पैन कार्ड लगेगा और पिता की दो फोटो लगेंगी। अकाउंट ओपनिंग फार्म में पहले पेज पर एक फ़ोटो लगती है और एक चौथे केवाईसी पेज पर फ़ोटो लगती है। बाकी डिटेल भर देनी है। डिटेल में परिवर्तन हूबहू पुराने जैसे फार्म जैसा होगा, बस परिवर्तन में केवल एक कॉलम बदल जाता है नाम का। पहले नाम परी था, अब हम नाम दिव्या रखना चाह रहे हैं, ये कर देंगे। एक आवेदन पत्र लिख देंगे संबंधित उप डाकपाल या डाकपाल जो आपके डाकघर जहाँ का खाता खुला है वहाँ की, महोदय निवेदन है कि मैंने दिनांक इतने को आपके डाकघर में सुकन्या समृद्धि खाता संख्या इतना इतना खुलवाया था, तब मेरी बिटिया का नाम ये था, अब वर्तमान में मुझे अपनी बिटिया का नाम ये संशोधन करना पड़ रहा है। निवेदन है कि खाते में नाम संशोधन करने की कृपा करें। अपना साइन, तारीख संलग्नक में लिख देंगे कि fresh SB account opening form, और जो दस्तावेज़ हैं वो। तो बेसिक सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है कि आपको नए, नया आधार बिटिया का होना चाहिए। नया आधार का मतलब वो नाम जो आपको बिटिया का कराना है। बस ध्यान इतना रखना है कि नाम में संशोधन संभव है, जन्म तिथि में नहीं। इसलिए आधार जो आप नया नाम वाला हो उसमें जन्म तिथि में संशोधन ना हो। अगर पहले सपोज कर लीजिए परी नाम का खाता खुला हुआ था, जन्म तिथि 11 फरवरी सन 2016 थी और आप दिव्या नाम कराना चाह रहे हैं तो आधार दिव्या नाम का हो, लेकिन उसमें जन्म तिथि 11 फरवरी सन 2016 ही हो। अगर उसमें 14 फरवरी सन 2016 है या जन्म तिथि में संशोधन है तब।